दिर स्टुडेंट स्वागत है आप सभी का हमारे रेट्व चैनल स्टुडी विद दुलार में बच्चों ये एक्सरसाइज 42 है क्लास 5 का मैथ बुक है और इसमें ज्यादातर एड और सब्टेक्ट दिया हुआ है इसलिए जो बने हुए हैं उन सब को मैं बना कर नहीं दिखा रहा हूँ उसी को मैं दिखा दे रहा हूँ अभी काफी ठंड बर चुकी है आप लोग पढ़ाई करने के लिए रजाई में घुश कर पढ़ाई कर सकते हैं कोई प्रॉब्लम नहीं है किसी तरह से कहीं भी ज्यान अर्जित होता है ज्यान अर्जित कर लेनी चाहिए हमारी संस्किर्थी यही कहती है आप दिख रहे है क्कोश्चन नमर्बर वन में यहाँ पे एड दिया हाँ है और यहाँ पे जो एड क्या हुआ है 2685 यहाँ पे जो दिया हुआ है 58.62 यह बिल्पुल सही है और बिल् قल सही है इसलिए मैं आप सब को यहाँ से दिखा रहा हूँ हो यहाँ पे 140 140 Bo ter 93 यहां दिया हुआ है इसका अंसर 2 का और 3 na 511.291 यह दिया हुआ है और आगे इसके देखते हैं क्वेचिनननन्मर 4 217.087 वाइट यह है क्वेचिननन्मर 6 का आंसर है और 7 का आंसर है 920.048 question number 8 781.083 यह answer है इसके अलावा यह सारे 8 जो दिये हुए है question number 9 से यह 13 तक उसको मैं आपको paper में बना कर दिखा दूँगा और question number 15 से लेकर question number 22 तक आप इसको ही बना लेंगे यहां पे बिल्कुल सही भरा हुआ है यहां पे यहां पे है 49.62 question number 15 का question number 16 का 28.45 question number 17 का 84.47 और 18 question number 18 का 127.749 यह इसका answer है यह थोड़ा सरगड़ा हुआ है तो आपको इसलिए मैं बोल के बतला रहा हूँ 749 है यहां पे और 26.868 यहां पे हो गया question number 19 और 20 question number 20 में 12.567 question number 21 में 282.837 question number 22 में 337.414 418 यह दिया हुआ है तो यहां पे उसके बाद का जो answer है उसको मैं पेपर में आप लोगों को बना कर दे दूँगा आप सोच रहे होंगे कि मैं इस तरह से इसको क्यों पढ़ रहा हूँ तो यहां पे देना और इधर इसको नहीं पढ़ सकते हैं 418 इसको नहीं पढ़ा जाता है इसको पढ़ा जाता है 418 क्योंकि इसका value काफी कम हो जाता है इसलिए इसको इस तरह से पढ़ा जाता है तो आए मैं आपको 23 से लेकर जो question बचे हुए है उसको मैं paper में बना के दिखाता हूँ बच्चो जितने questions मोईल screen पे complete हो चुके हैं उसके बाद ये exercise 42 का बागी question यहां पे है तो evaluate यहां पे इसको plus करने के लिए कहा गया है plus का जो chin देख रहे हैं आप यहां पे add करने के लिए कहा गया है और question number 10 देख रहे हैं आप यहां पे यह भी add है और इसको भी plus किया गया है इस तरह से इसका answer यह हो गया question number 10 question number 11 question number 11 में यह भी add है इसलिए मैं आपको करके नहीं बना के यहां नहीं दिखा रहा हूँ क्योंकि आप लोग add जानते ही है तो यहां पे मैंने already बना कर रखा हुआ है question number 11 का answer यह हो जा रहा है question number 12 में भी add है तो इसमें सिर्फ layer बढ़ा दिया गया है आप देख रहे हैं ताकि बच्चे confuse हो जा और गलती कर बैटे इसलिए इसमें 1,2,3,4 4 layer में यहां पे दिया गया है इसको ठीक से लिखना है सजाकर और इसको add कर देना है बस answer आजाएगा बिल्कुल सही answer आएगा यह इसका answer है question number 13 इसमें भी add ही है इसमें plus का चीन बीच में नहीं दिया गया है अब देख रहे हैं यहां पे इसको comma में दिखाया गया है तो इसको आपको layer में बनाना है 1,2,3 layer में यहां पे बन रहा है और इसका answer यह हो जा रहा है question number 13 question number 13 हो गया question number 14 इसमें 4 layer दिया हुआ है 1,2,3,4 तो 4 layer में कुछ सजाकर बढ़ियां से लिखना है अदरवाईज गलती होने की काफी संभावना राता है layer ज़्यादा बढ़ जाने पर तो यह जो है इसका question number 14 का answer यह हो जाएगा question number 14 उसके बाद हम लोग आते हैं आगे यहां पे subject दिया गया है question number 15 to 22 आपको mobile screen पे इसका answer दिखा दिया गया है इसलिए मैंने इसको यहां पे लिखके रखा है question number 15 से 22 तक mobile screen पे दिया गया है और यहां पे 23 का यह minus है from जहां लिखा हुआ रहेगा आप देख रहे हैं from from मतलब होता है say मतलब इससे घटाना है तो यह बड़ा है यह छोटा है तो बड़ा जो रहेगा उपर में रहेगा तो इसको मैंने पहले यहां रखा है फिर इसको रखा है और इसको मैनस कर दिया 23 है हो गया 23 का यह answer हो गया 23 और इसको बड़ा 24 तो इसमें भी उसी तरह का from लिखा हुआ है इसको कई पर बच्चे confused हो जाते हैं यह simply इधर दिया हुआ है इसको उपर रख देते हैं इसको नीचे रख देते हैं और वैसे करने से फिर यह minus नहीं होता या फिर गलत कर बैठते हैं तो जब from लिखा हुआ रहेगा तो आपको इसको बाद में जो दिया हुआ हुआ उसको उपर रखना है और जो पहले दिया हुआ उसको नीचे रखना फिर minus कीजिए फिर answer बिल्कुल correct आएगा यह इसका answer है question number 25 उसमें भी वही दिया हुआ है तो इसका answer यह है यह होगी है 25 उसके बाद 26 में भी difference मतलब subject दिया हुआ है इसको simply जैसे दिया हुआ है इससे और इसको minus करना है तो यह सिधा रखना है 129, 23 और इसको 73.89 इसको सिधा रखना इसको पहले रखना उपर में और इसको बाद में रखना जब from लिखावान नहीं रहे तो ऐसी इस्तिति में यह इसका answer हो गया 26 का और 27 का यह हो गया 27, 28 28 का यहाँ पे simply दिया हुआ है तो इसको इस तरह से हम लोग घटाते हैं और यह इसका answer आजाता है evaluate इसमें जो चीन दिया गया है 29 का 2.9 इस तरह से दिया गया है तो जो चीन दिया गया आप वही करना है तो यहाँ पे आप देख रहे है यहाँ पे 4 layer में दिया गया है अब यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान देने की बात है otherwise गलती होने की संभावना है यहाँ पे देख रहे हैं इसके पहले कोई भी चीन नहीं मतलब यह plus में है और इससे पहले minus में है तो यह minus इसका है और यह plus तो यह हो गया यह plus में हो गया और यह minus में हो गया तो जिसमें plus और plus है उसको एक साथ जोड़ दिया यह 2.9 यह हो गया और 18.6 यह एक साथ जोड़ दिया है और जिसमें minus है इसमें minus है और इसमें minus है उसको एक साथ जोड़ दिया है यह हो गया उसके बाद जो है जो प्लस वाला है उसको उपर में रखें और माइनस वाला जो है नीचे रख दियें फिर यहां पर माइनस कर देना है तो माइनस किये नहीं है तो आई यहीं पर कर लेते हैं 10 में 3 हो गया तो 7 और यहां पर बच गया 4 तो 4 यहां से लेते हैं 14 हो गया 14 में 5 यह विए 29 का एंसर तो 30 में भी उसी तरह का question दिया हुआ है minus plus करके दिया हुआ तो जो plus plus रहेगा उसको एक साथ plus कर देंगे यह 16 और यह 12.86 जो दिया हुआ है इसको एक जगा plus कर दिया है इसको और जो minus में दिया हुआ है 7 और 9.9 तो इसको एक जग़ा plus कर दिये, दोनों को plus करने के बाद 8 जो किये है, जो फस्ट में किये है, plus वहला, तो उसको उपर में रख देते हैं और फिर इसको minus करते हैं, तो 6 में से 0 जागा तो आख ग disorder और 9 में से 9 जागा तो और यह प्लस में है तो इसको एक साथ प्लस कर दिये और जो माइनस में है उसको एक साथ प्लस कर दिये यह हो गया उसके बाद जो प्लस वाला है उसको उपर में लिख दिये और जो माइनस वाला है उसको नीचे में माइनस करके लिख दिये अब यहां पे इसको मेनेश करना है तो 10 में से 6 चला गया और यहां पे हो गया 2 2 में से 1 तो 1 8 में से 7 तो 1 हो गया यहां point रहेगा और 3 में से 1 तो 2 यह हो जाएगा 31 का यह answer हो जाएगा यह हो गया complete अब इसके आगे हम लोग चलते हैं question number 32 में what problem दिया हुआ है तो इसको सबसे पहले हम लोग पढ़ते हैं राकेस बाउट इतना केजी पोटेटो, इतना केजी टोमेटो और इतना केजी ओनियोंस तीन चीज़े खरीद रहा है how much vegetables did he buy तो वह कितना vegetables खिरदा तो जितना भी दिया हुआ है उन सबको add करना है तो सबको यहाँ पे add कर दिया गया है पोटेटो है और यह टोमेटो है यह ओनियों है सबको add करने के बाद इतना केजी आ जा रहा है तो मतलब वो total जो है इतना vegetables खिरदा इतना केजी तो यह answer हो जाएगा question number 33 33 में क्या दिया हुआ है रहीम है 200 kg rice in his shop उसके दुकान में रहीम के दुकान में 200 kg चावल है he sold 37.509 kg and 85.78 kg rice to his customers सबसे पहले वो इतना बेच देता है 37 से ज़्यादा और 85 kg से ज़्यादा बेच देता है how much rice is left in his shop अब उसके दुकान में कितना चावल बेच देता है तो इन दोनों को एक साथ जोड देते है यह जोड दिया इन दोनों को एक साथ इतना बेच दिया इसका मतलब total इतना बेच दिया तो इतना बेच दिया तो उसके पास पहले कितना था 200 kg इतना केजी अभी उसके पास चावल बचा हुआ है तो इतना केजी हो जाएगा यह अंसर हो जाएगा इतना हमको प्राप्त हो जाएगा उसमें से मैनस कर देते हैं तो यह मैनस क्या हुआ है यह इसका अंसर हो जाएगा और question number 35 जो last question है तो आई उस पे चलते हैं question number 35 इसको पहले पढ़ते हैं how much is the sum of यह number दिया हुए and इतना greater than the difference of इतना and इतना तो इन दोनों को जोड देते हैं और फिर इन दोनों को जोड देते हैं इन दोनों के जोड से कितना बड़ा है इन दोनों के add से कितना बड़ा है तो सबसे पहले इन दोनों को जोड देते हैं तो इन दोनों को यहां पर जोड दिया गया है इतना आ गया और फिर इन दोनों को भी जोड दिया गया है यह इतना आ गया तो यह जो है इस से कितना बड़ा है तो क्या करना पड़ेगा इसको इससे माइनस करना पड़ेगा तो यहाँ पर इस form में लिखा हुआ है इसको माइनस कर देते हैं पता चल जाएगा 3 मेंसे 9 जाने मुPar नहीं है यहाँ पर हो जाएगा 13 तो 13 में से 9 चला जागा तो यह 4 बच गया और यहां पे हो गया 2 यहां पे 2 बचा हुआ है यहां माइनस नहीं होगा तो यहां से केरी लेते हैं 12 हो जागा 12 में से 3 तो 9 यहां पे 9 हो जागा और यहां पॉइंट हो गया यहां पे हो गया 8 8 में से 3 तो 5 हो गया 8 में से 4 फोर हो गया और 3 में से 2 तो 1 हो गया इसका मतलब है कि ये इससे इतना बड़ा है तो ये नमबर जो है 35 का ये अंसर हो जागा और यहाँ पर exercise 42 पूरी तरह complete हो जाता है अगर आप लोगों को हमारे वीडियो से थोड़ा भी मदद मिलता है तो आप हमारे इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजे और इसी तरह का और वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजे अपने दोस्तों के साथ सेर कीजे और नेक्स एक्सरसाइज को सॉल्व करने के लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलेंगे तो आई हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलते हैं